तो हलो स्टुडेंट्स कैसे हैं आप सभी लोग और मुझे आज एक बहुत इंपॉर्टन बात करनी है आप सभी से जो एक बहुत ही क्रिटिकल सिच्वेशन है इस वक्त एक जो वाइरस इस वक्त हम सभी लोग उससे अच्छे तरीके से अब परिपक्व हैं जानते हैं हम सभी लोग कोविड नाइटीन कोरोना वाइरस तो कोरोना वाइरस आप सभी इससे पहली बात बचाओ कीजिए वो सभी इंस्ट्रक्शन्स फॉलो कीजिए जो गौवर्मेंट आपको अपने ओफिसियल वेबसाइट पर प्रोवाइड कर रही है आप आदे घंटे में एक घंटे में अपने हाथों को अच्छे तरीके से सावुल से डिटॉल से धोईए सैनिटाइज कीजिए अगर सैनिटाइजिशन आपके पास तो सैनिटाइजिशन का यूज कीजिए और बेस्ट आपको डिटॉल से ही होगा कोई समान बाहर से यदि लेकर के आ रहे हैं खरीद कर चाहे वो फल है चाहे वो सब्जी है चाहे वो दूद है चाहे कोई भी आइटम है अगर पैक्ड आइटम है तो उसको तुरंथी वहस कीजिए पानी से और पोसिस कीजिए कि गर्म पानी से उसको धुला जाए नहीं तो अ Second thing, इन सब चीजों से economy स्थिर हो चुकी है, हमारी है नहीं, हमारे देश की नहीं, बलकि all over the world अगर देखा जाए तो यह virus हर जगा पर फैल गया है, अमेरिका और इटली जैसे देश भी इसके सामने हाथ जोड चुके हैं और बहुत ही एक, मतलब कठीन समस्या है, तो सबसे पह हो खुद से कर सकते हैं अपने family के लिए, अपने लिए, अपने दोस्तों के लिए, जरूरी है आपका जिंदा रहना, उन से मिलने के लिए, सबसे पहले चीज, दूसी चीज, इन सभी के चलते, जो students हैं, वो इसको as a golden chance utilize करे, CBSC अपनी official websites पे सारी information दे रही है, वहाँ पर कई बच्चे जिनके कुछ exams नहीं हुए हैं, जो 12th में थे, या जो graduation में थे, या NIOS के बच्चे जो है, जो open school से जो थे, उन सभी के कई exams नहीं हुए हैं, तो अफ़वा है कि exam cancel हो गया है, हमें free में pass कर दिया जाएगा, ऐसा कु students को promote किया जा रहा है, उनके internal assessment को देख करके, first, second, third, fourth unit test को देख करके, first year, second term के exams को देख करके, या फिर pre-board exams को देख करके, इन सब को देख करके उनने promote किया जाएगा next class में, तो उनको किया जा रहा है, तो आपके लिए तो एक खुसकबरी है, कि आप लोग promote हो चुके हैं, promote होकर कि आप अपने next class में आ गए हैं, जो बच्चे 9th से थे, वो 10th में आ गए, जो 11th से थे, वो 12th में आ गए, तो आप लोग एक दो board exam में आ चुके हैं, अब जहां पर आपको एक proper time मिलना चाहिए, class के अंदर वो classes अभी आपकी नहीं चल रहे हैं, लेकिन हाँ, ये teachers हैं, जो आपको subject wise पढ़ा रहे हैं, वो आपको कहीं न कहीं किसी माध्यम से आप सबसे touch कर रहे हैं, आप सबको सारी चीजे शुरू कर रहे हैं, पढ़ाई सुरू कर रहे हैं, आपकी चाहे हो zoom app पे हो, चाहे हो YouTube channel के थूँँग हो, चाहे हो Facebook से लाइब आते हो, चाहे हो WhatsApp पे आपके PDF से, notes से clearance दे रहे हो, तो जरूरी है कि आप अपने teachers को follow करें, आप YouTube channels को भी follow करें, आप notes बनाएं, आप उनके instructions को follow करें, आप पढ़ाई पर भी ध्यान दे, अगर दिन में आप 2 से 3 घंटा पढ़ाई के और निकाल लेते हैं, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं हैं इसमें, आप की safety है और इसके साथ साथ आपकी पढ़ाई भी जरूरी है, क्योंकि आप बोड क्लास में आ चुके हैं और ये problem आपको आगे जाकर कि phase ना करनी पड़े, जिससे कि October November में फिर से आपका एक phase आए कि practicals तयार करने हैं, assessments हैं, assignments हैं, बहुत साथ चीज़े आज करनी हैं, तो आप सबसे बड़ी चीज है कि अपने आपको पहले तो safety दे, हर चीज़ से दूर रहें, बाहर कम से कम निकले, teachers को follow करें, instructions को follow करें, और कोई fake news या आपको किसी social media का use करके आप ना फैल आएं, एक दूसरे के साथ, और पढ़ाई भी ध्यान से करते रहें, I hope, म कुछ accounts की videos लेकर के आया हूँ, जो chapter 1 से सुरू है, NPO की है, और economics की भी chapter 1 की videos आ गई है, BST के भी, जो revision series है, जो बच्चे 12 में थे, जिनके exams नहीं हुए BST के, और वो बैठ गए है, तो उनके लिए revision series जो है, उनकी videos भी question wise मैं लेकर के आ चुका हूँ, उसको भी देखे, और जो बच्चे अभी आये हैं 12 में, उनके लिए भी BST के वीडियो कल से लेकर के आऊँगा, और सबसे पहली चीज मैं आपसे दरफास करूँगा, कि अपनी पढ़ाई को बिल्कुल भी ना छोड़े, रिस्पोंस करते रहे, पढ़ाई करते रहे, ध्यान दे इन सभी चीजों अबी और सेफटी बहुत मस्ट है, क्या पता, जो आप बाहर निकल रहे हैं, किजी के टच में या रहते हैं, या कहीं भी आप टच करोई किसी समान को किसी चीज को वो किसने टच किया हो या कैसे हो, कहा पे क्या है कुछ किसी को अबी पता नहीं है, क्योंकि बहुत ही pandemic सिच आगे बढ़ेगा इंडिया, हम बचेंगे, हम लडेंगे, और आप भी पढ़ाई जरूरी है, इसलिए आप पढ़ाई भी करते रहे, पढ़ाई को मिसिंदेस्टेंड ना करें, कोई इंफोरमेशन है, तो उसको पहले अनलाइज करें, फेक इंफोरमेशन को ट्रावल ना करें लडे ना आपस में, मैं देखता हूँ, social sites पे, whatsapp, facebook, instagram, सब पे मतलब आपस में जंग चुरी हुई है, ये सब ना करें, ठीक है, एक दूशरे के साथ, तो अभी एक साथ खड़े होने का एक मौका मिला है, हम सभी साथ साथ हैं, तो साथ साथ क्यों नहीं लड़ रहे हैं, अ सारी information बच्चों के पास जाए, मैं आशा करता हूँ, कि आप सभी लोग मेरी इस बातों को समझ गए होंगे, बात मानेंगे, और अपनी परहई पर ध्यान देंगे, इधर उधर नहीं करेंगे, मिलता हूँ मैं, आगे, next video में कभी, फिर कुछ ऐसी चीजे information लेकर के समझाने के लिए आप सभी से, अच्छा लागा तो सही है परिएगा अपने दोस्तों के साथ, तब तक के लिए भन्यवाद,